रात को वॉचमन गार्डन का दरवाज़ा बंद करने जा रहा था, तभी उसे पेड़ के नीचे एक लड़की अकेली बैठी दिखी। वॉचमन उस लड़की के पास जाकर कहता है कि बहुत रात हो चुकी है, तुम्हें अपने घर जाना चाहिए। लड़की नाराज होकर उसे कहती है, मेरा घर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, प्लीज मुझे यहाँ खेलने दो। वॉचमन कहता है, अब गार्डन बंद करने का वक्त हो गया है, तुम कल सुबह आ जाना। लड़की नाराज होकर वॉचमन के साथ घर के तरफ निकल पड़ती है। बहुत दूर चलने के बाद एक कब्र की ओर इशारा करके लड़की बोली, ये है मेरा घर।